स्वागत है फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल में। आज हम आपको बताने वाले हैं ओवरलॉक में हमारा जो फुट पेडल यूज़ होता है वो हमारा ख़राब हो गया है, उसकी जानकारी आपको देने वाले हैं, उसकी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे। ये फुट पेडल है जो मोटर के साथ आता है और ये हमारा देसी जुगाड़ है। तो दोनों में डिफरेंस आपको बताएंगे, क्योंकि ये वाला जो रेडीमेड आता है ये बार बार ख़राब हो रहा है हमारा। Sewing machine हो, ओवरलॉक मशीन हो, किसी भी तरीके की मशीन हो, अगर आपने मोटर लगाई है, ये फुट पेडल अगर आपका लगा हुआ है तो फुट पेडल में प्रॉब्लम क्या आती है और उसको कैसे दूर करना है, और इन दोनों फुट पेडल में डिफरेंस क्या है। ये वुडन का है, लकड़ी का है और ये प्लास्टिक का है, तो दोनों में आपको फ़र्क बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये फुट पेडल है जो रेडीमेड हमें मोटर के साथ में मिला था। ये हमारा फुट पेडल प्रॉब्लम क्या कर रहा है, हमने इसको ओवरलॉक मशीन के साथ अटैच किया हुआ है। ये मोटर है और ये हमारा फुट पेडल है। रेगुलर जब हम इसको यूज़ करते हैं यूज़ करते हैं रेगुलर हम लोग कपड़े ओवरलॉक करते हैं तो क्या होता है, गर्म होने के कारण इसमें अंदर पत्तियां होती हैं। मैं अभी आपको इसको खोल के दिखाऊंगा तो वो अंदर से जल जाती हैं, जिसके कारण ये बार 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 ख़राब हो रहा है। या तो वो पत्तियां आपस में टच हो जाती हैं तो मशीन हमारी रेगुलर वो चलने लगती है, जिससे हमारे कपड़ा कटने का भी डर रहता है और स्पीड नहीं रुकती उसकी। इसको आप रोक नहीं सकते, जब आपस में पत्तियां टच हो जाती हैं तो उस मशीन को हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते और रेगुलर एकदम से कपड़े को खींच लेती है, जिससे हमारा कपड़ा भी कट सकता है, हमारा नुकसान हो सकता है। तो एक तो ये हो गया जो हमें मोटर के साथ रेडीमेड फुट पेडल मिला हुआ है। एक ये देसी जुगाड़ हम आपको बता रहे हैं, ये वुडन का है, आप देख सकते हैं, ये भी मैंने खोला हुआ है। इसमें दो तारे हैं, ये आप घर पे भी बना सकते हैं और बाहर रेडीमेड भी आपको मिल जाता है। ये इसमें इस पर इधर स्प्रिंग लगा हुआ है और ये दो तारें इसमें लगी हुई हैं, जिसके स्प्रिंग की मदद से ये जैसे आप फुट से इसको दबाएंगे तो ये प्रॉपर रेडीमेड की तरह काम करेगा, जैसा ये रेडीमेड काम करता है। इसमें सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, शॉक प्रूफ है, इसमें आपको करंट वगैरह भी नहीं लगेगा क्योंकि इसमें वुडन का है ये, और इसमें कोई पत्ती नहीं है अंदर। आप देख सकते हैं बड़े हैवी नट लगे हुए हैं, इससे ये टच होगा तो आपस में हमारी मोटर अच्छे से वर्क करेगी। तो मुझे आपको ये डिफरेंस बताना था। मेरी ओवरलॉक मशीन में मैंने मोटर लगाई हुई है जिसमें ये रेडीमेड एक्सीलेटर मैं यूज़ कर रहा था। आप देख सकते हैं बहुत लाइट वेट है, लेकिन इसमें इसके सबसे बड़ा माइनस पॉइंट क्या है, जैसे आप रेगुलर इसको यूज़ करते हैं, ये गर्म होने के कारण इसमें प्रॉब्लम क्या आई है वो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इसको खोल के देखते हैं इसमें हमें क्या प्रॉब्लम आ रही है।
ये देखो फ्रेंड्स, ये foot pedal हमने खोल लिया है। आप देख सकते हैं इस foot pedal में वायरिंग यहाँ से है और ये आप देखिए बारीकी से, आप इसमें कोई नज़र आ रहा होगा इसमें आपको, ये तीनों पत्तियाँ आपस में टच होती हैं इस तरीके से, ऐसे टच होने के कारण हमारी ये मशीन चलती है। इसको जब हम दबाते हैं तो ये इधर से इस पत्तियों को, ये प्लास्टिक का जो ये लगा हुआ है, ये इस foot pedal में इनको प्रेस करता है ऐसे। और ये देखिए आप, ये तीनों पत्तियां जलने के बाद ख़राब हो चुकी हैं। ये देखिए तीनों पत्तियां आगे से इनका जो फेस है, ये तीनों पत्तियों का जो फेस है आपस में आप आगे से देख सकते हैं जल चुका है। जब हम इसको रेगुलर यूज़ करते हैं तो ये गर्म हो जाती है और गर्म होने के कारण ऐसे चिपक जाती हैं, जिससे हमारी मशीन जो है वो रेगुलर हो जाती है और कपड़ा कटने का डर रहता है। आप इसको रिपेयर करा सकते हैं, मार्केट में रिपेयर हो जाता है, ये पत्तियां बदल जाती हैं इसकी। लेकिन बार बार जैसे ही आपकी इसकी पत्तियां बदलवा लीजिए या रेगुलर जैसे ही आप इसको बार बार यूज़ करेंगे, ये पत्तियां इसकी जलेंगी ही, बार बार जलती रहेंगी। और हमने जो देसी जुगाड़ आपको दिखाया है वुडन का, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देसी जुगाड़ जो हमने आपको दिखाया है फुट वुडन का, ना तो इससे आपको करंट लगेगा और बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। तो दोनों foot pedal में मैंने आपको डिफरेंस बता दिया। प्लास्टिक का है, पत्तियां लगी हुई हैं, रेडीमेड है, चलता अच्छा है, लेकिन बार बार पत्तियां जल जाती हैं, जिससे हमारी मशीन रेगुलर हो जाती है, कंट्रोल नहीं कर पाते हम लोग और कपड़ा कटने का डर रहता है। ठीक है, अभी इसको लगा के दिखाते हैं आपको कि ये कैसे वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स पहले इस वाले foot pedal को हमने निकालना है। ये तो इसमें मेन आई हुई है, जो करंट हमारा आया हुआ है, ये तार मोटर में जा रही है, ये मोटर में जा रही है और ये वाली पीछे से करंट वाली तार है। तो दोनों तारों को हमने यहाँ से काट देना है इनको इस तरीके से। दोनों तारें हमने काट दी हैं और इसको साइड में कर दिया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये जो हमारा हमने foot pedal दिखाया था आपको वुडन का, इसमें दो तारें लगी हुई हैं। इन तारों से में से एक तार ले लेंगे आप, इसको ऐसे बंद कर देंगे। दो तारें निकली हुई हैं, देख सकते हैं आप इनमें। ठीक है, किसी भी कलर की दो तार लगा लेंगे, कोई ज़रूरी नहीं है अलग अलग कलर लगाना हमें। ठीक है, ये पीछे से करंट वाली वायर है, जो पीछे से करंट की वायर आ रही है, जो स्विच हमने मेन में लगाना है। ठीक है, ये मेन में जो हमने लगाना है, एक तार आप इसकी इसमें जोड़ देंगे। ठीक है, किसी भी तार में जो पीछे करंट की वायर आई हुई है एक उसमें जोड़ देंगे आप। ठीक है, और इसको अच्छे से जोड़ने के बाद इसको टेप करना है, अभी वो भी टेप करेंगे। और एक जो वायर ये एक्सीलेटर की है, एक हमने मेन में जोड़ दी है और एक ये मोटर की तारें हैं, एक हम मोटर में जोड़ देंगे। ये हमने एक मोटर की तार में जोड़ दी है, जो तारें मोटर में गई हुई हैं।
ये वाली वायर जो है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं पीछे से करंट की वायर है, जिसमें हमने एक एक्सीलेटर की फुट पेडल की जो वायर है एक जोड़ दी है, ठीक है। दूसरी जो वायर है फुट पेडल की, ये वाली, ये फुट पेडल की दूसरी वायर है, ये हमने मोटर में लगा दी है, जो तार मोटर में गई हुई है। उसके बाद हमने ये जो दो वाइट तारें हैं आपस में, मोटर वाली और जो पीछे से मेन आई हुई है, इनको आपस में ऐसे जोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, ये मेन वायर हो गई करंट वाली, जिसमें हमने एक ये डायरेक्ट तो जोड़ दी थी मोटर वाली तार में, और दोनों एक एक तार में हमने ये फुट पेडल की वायर लगा दी है, ठीक है। सारे कनेक्शन हमने अच्छे से टेप कर लिए हैं। ये हमारा बीच में फुट पेडल लग चुका है। इसको आपको हम एक बार ट्राई करके ज़रूर दिखाएंगे। ये हमारा फुट पेडल रेडी हो गया है, कनेक्शन ओके है बिल्कुल। ये हमारी ओवरलॉक मशीन है, आप ये देख सकते हैं। मैं इसको फुट पेडल को दबा रहा हूँ, कैसे मशीन वर्क कर रही है, बिल्कुल सेफ है, स्प्रिंग लगा हुआ है इसमें, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये रेडीमेड फुट पेडल है, ये हमने निकाल दिया है। बहुत टाइम से मैं इसको रिपेयर कर रहा था, बार बार पत्तियां इसकी जल जाती हैं क्योंकि रेगुलर वर्क करता हूं मैं, ओवरलॉक वगैरह मेरा कंटिन्यू काम चलता है, तो मैंने इसको बीच में से निकाल दिया है, ठीक है। उसके बाद मैंने लगाया ये वुडन का। वुडन का आप देख सकते हैं कितना अच्छे से वर्क करना है, स्प्रिंग लगा हुआ है इसमें। आप इसको खुद भी बना सकते हैं, बाहर मार्केट में मात्र पचास रुपए में आपको ये मिल जाता है। Sewing machine में भी लगा सकते हैं, ओवरलॉक मशीन में भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से वर्क कर रहा है, ये देखिए इसको प्रेस कर रहे हैं, कितने अच्छे से मशीन हमारी वर्क कर रही है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, कमेंट्स करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मेरी नेक्स्ट वीडियो की तो प्लीज़ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.